बिसमिल्लारुमारोहरीम, अस्वालालीकूम, आई मुहमाद वैसगर्णी, आई विए जए एस टी एचेम, ए उसे टीशर अलिव मिना है, तो इन आवर प्रिवेस लेक्ट्चर, वी हैब लर्न अजेक्टिव, एंड टाइपस अजेक्टिव, अजेक्टिव, आज हम पढ़ेंगे, चलिए हम चलते हैं, काइट्स अजेक्टिव पढ़ने के लिए, ठीके जी, काइट्स अजेक्टिव के साथ साथ मैं आपको काइट्स अजेक्टिव के साथ साथ में आपको काइट्स अजेक्टिव के साथ साथ बताता रहूंगा, जो कु आइवन करके पढ़ते हैं तो adjective of quality adjective of quality को आप descriptive adjective भी कहते हैं ठीक है जी? adjective of quality को आप descriptive adjective भी कहते हैं what is adjective of quality or descriptive adjective it shows the kind or a quality of a person or thing वो किसी भी noun की किसम या quality को बताती है मिसाल की तूर पे जी किसी तरह? he is a wise person he is a wise person वो क्या है बहुत अकलмен शख्स है वो क्या है बहुत अकलмен शख्स है तो यहां पे जी शख्स person है और quality कोन सी है wise he is an honest man तो अब यहां पे man कहा है noun है और उसकी quality कहा है honest this is a bad boy तो अब यहां पर वाइ क्या है आपके पास noun है और जी adjective क्या है bad ठीके जी इस तरह ही क्या है जी the foolish boy shouted in the class the foolish boy shouted in the class तो यहाँ पे जी बॉआई क्या है noun है और उसके साथ foolish use हो रहा है quality use हो रही ही ना quality का मतलब अच्छा ही बुराई हो सकता है वो कुछ भी हो सकता है clever हो सकता है bad हो सकता है उसके बाद आप आप और naughty हो सकता है pretty हो सकता है कुछ भी हो सकता है, आप use कर सकते हैं, noun के साथ, ठीक है जी, beautiful हो सकता है, attractive हो सकता है, handsome हो सकता है, तो adorable हो सकता है, famous हो सकता है, ये सारे क्या है, adjective of quality, क्या है सारे, adjective of quality, तो आपको कैसे पता चलेगा, कि ये adjective of quality हैं, ठीक है जी, तो इसका अपने सवाल अपने आपसे पूछना ह of what kind of what kind का सवाल स्टार्ट होगा ठीक है जो भी सवाल of what kind से स्टार्ट होगा मिसाल के तो पर of what kind he is a person ये किस किसम का शक्स है तो आप उसका जवाब हमेशा quality में देंगे ठीक है he is a wise person ठीक है that is a foolish boy तो हमेशा आपका जो question है of what kind से स्टार्ट होगा जो भी adjective कौन सा adjective होगा जो भी adjective of quality होगा अब हम चलते है adjective of quantity adjective की थोड़ी से spelling यहां हो गई है जी चल दी के अंदर ठीक है जी adjective of quantity adjective of quantity क्या होता है देखें quantity कभी भी आप बजार में जाते हैं market में जाते हैं भी चीज लेने तो वहाँ पर इदर explanation लिखी हुए होता है और आगे लिखा होता है quantity ठीक है तो quantity के अंदर हम क्या लिखते हैं two, three, four, five, six कुछ इस तरह लिखा होता है लिखें बट वो गलत होता है वो क्या होता है जी गलत होता है according to the grammar उसी जाप से नहीं होता पता लगे आप किसी से लड़ पड़े तो बहराल जी वो गलत होता है किस तरह grammar के sense in a grammar sense it is not a correct way to describe a thing क्यों जी वो आज हम बढ़ते है quantity क्या होती है it shows how much of a thing is meat मतलब कितना होनी चाहिए कोई भी चीज कितनी होनी चाहिए कोई भी चीज ठीक है जी मिसाल के तरह आप बहुर रहे है some ठीक है all few ठीक है यह वाले आप words यूज कर रहे है तो जब आप यह words यूज करना है तो इनकी कोई meaning नहीं होती exact meaning नहीं होती इनका मतलब यह नहीं होता है एक, दो, तीन, चार, यह होते हैं, थोड़ा सा, मिसाल के तरफ़र, I add some rice, मैंने थोड़े से चावल गए, मेरे थोड़े हो सकता है, क्या कहते हैं, मैं एक प्लेट खाता हूं, तो मेरे थोड़े से, बिल्कुल हो, कम हो, और एक शक्स खाता है, चार प्लेट हैं, और उसके थोड़े कितने हो, उसके तो थोड़े ही, दो, तीन प्लेट हो जाएगी, यह एक प्लेट तो होगी ना, उसका थोड़ा भी, तो यह exact, जो आपकी चीज होती है, उसको point out नहीं करता, exact चीज के बारे में नहीं बताता, यह बताता है, थोड़ी सी, ठीक है, थोड़ी सी, अब जो थोड़ी सी चीज होगी, वो क्या होगी, वो हमेशा ऐसी चीज होगी, जिसे आप count नहीं कर सकते, तो आप जिसे count नहीं कर सकते, वो होती है, uncountable noun, वो क्या होता है, uncountable noun, health क्या है यहाँ है uncountable noun adjective of quantity is always used along with the uncountable noun और इसका question किसे स्टार्ट होता है how much से how much I add rice मैंने कितने से चावल खाए थोड़े से बहुत ज्यादा से ठीक है तो यहाँ पर क्या है कि यह जो words है few है, some है, all है, several है यह सारे क्या है adjective of quantity है जब इनके बाद आपका क्या use of uncountable noun ठीक है जी, तो hopefully यह clear होगा अब हम चलते है number three के ओपर adjective of number, adjective of number क्या है जी, numeral adjective, numeral adjective होते क्या है it shows how many persons or things are meant or in what order a person or thing stands थोड़ा सा tricky बट हम इसको cover कर लेंगे tension बिलकुल नहीं लेनी आप लोगोंने तो it shows how many persons or things how many, how many ka question हम जाला हो how many brothers have you, how many sisters have you ठीक है, यह हम जो question है वो पूछ रहे होते हैं, तो अब यह जो question होता है how many का, वो ऐप से क्या पूछ रहा होता है वो आप से पूछ रहा होता है adjective of number, बिसल के लोगर मैं आप से पूछता हूँ how many brothers have you, आप बोता है I have some brothers तो आप किसका जवाब दे रहें आप adjective of quantity का जवाब दे रहें या मैं आप से कुछ दा हूँ How many brothers have you आप बोलते है I have good brothers तो आप जवाब adjective of quality का दे रहें समझ आ रही है आपके जहिन में बाद कि देखें एक जो सवाल है वो खुद बता रहा है कि मेरा जवाब objective of number में होगा मिसाल के तो पर आप सवाल करते है How much wealth you have lost तो मैं बोलता हूँ I have five wealth I have lost five wealth तो मैं बोलें कि पाँच दॉलते हैं आपने का वादी मैंने तो आपने number से पूछा ही नहीं यहां तो सारी होगी यहां थोड़ी सी होगी यहां अगर मैं आप से पूछता हूँ के जी how much you add the rice वो आप मुझे जवाब देते हैं I add good rice I add delicious rice तो आप बोलें कि क्या हो गया मैंने तो आप से पूछा था कि बहुत मज़ेदार थे यहां मज़ेदार नहीं थे तो यह देखें यह है difference ठीक है questions याद रखनें यह है difference तो मैं दुबारा repeat कर देता हूँ adjective of quality का जो question है वो of what kind से शुरू होगा adjective of quantity होगा how much ठीक है इसी तरह ही adjective of number होगा of how many से ठीक है जी numeral adjective तो यह बात clear हुई के how many persons जो नीचे भी हम पढ़ेंगे इसमें से यह point clear होगा आपको ठीक है जी किस तरतीब से चीजें खड़ी है तो वो है adjective of number अच्छा एक और बात अपने जहन में यहाँ बिठा लें कि आपके पास adjective के अंदर जितने भी number है ना 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and so on so forth ठीक है यह जितने भी number हैं यह सारे के सारे adjective of number है सारे के सारे क्या है adjectives है मतलब अगर किसी के पास एक रुपया है तो वो एक quality है अगर किसी के पास 10 रुपय है तो वो भी एक quality है दोनों एक दूसरे के बराबर नहीं हो सकते तो all the numbers which you have learned either in a grammar or in mathematics all odds adjective of number और numeral adjective ठीक है यह बाली बात clear कर लें अब जी examples देखते है the hand has five fingers the hand has five fingers हाथ के अंदर पाँच उंगलिया होती है हाथ के अंदर कितनी उंगलिया होती है जी पाँच उंगलिया होती है तो जी यहां पे adjective कौन सा है five equality है ना almost six fingers in a hand जिनके दो थम्ब होते है तो अब वहाँ पे six हो गई तो quality है ना तो देखें number क्या होती है quality कौन सा है adjective of number few cats like cold water कुछ बिलियों को तंडावानी अच्छा लगता है तो अब यहां पे जी cats क्या है cats आपके देखें cats क्या है noun और few कुछ तो यहां पे जो few है वो जिहास इस्तमाल कर रहा है वो आपका adjective of number बता रहा है थोड़ी सी confusion ही होगी sir यह few तो यहाँ पे भी इस्तमाल हो सकता है थीग है मैंने अभी उपर बताया था ठीक है के few आप उपर भी इस्तमाल कर सकते है और नीचे भी इस्तवाल कर सकते हैं तो अब कैसे पता चलता है तो basic सी मैं आपको definition बता दू कि यहाँ पे जी uncountable noun था और यहाँ पे countable noun है ठीक है few के बाद cats क्या है countable noun और यहाँ पे all के बाद his wealth wealth क्या है uncountable noun तो rise क्या है uncountable noun तो यह वाला concept clear हो गया होगा अब हम नीचे चलते है adjective of numbers are three kinds further ठीक है numeral adjectives has divided into three kinds कौन कौन से हैं जी number one definite numeral adjective definite numeral adjective क्या होता है which denote an exact number जो क्या करें जी an exact number बता है जो मैंने आपको भी number बता रहा था न के जी जो आपके पास number होते हैं वो क्या हैं सारे के सारे adjectives हैं तो number के भी दो तीन type हैं यहापे दो लिखे हैं तीसरी भी मैं आपको बता देता हूँ multiplicative ठीक है जी तो ordinal क्या होता है जी ordinal होता है first, second, third, fourth, fifth जो positions वाइज आती है न ordinal तो यह जो definition थी in what order a person or thing stands वो इस चीज़ के बारे में बात कर रही थी ठीक है जी तो first, second, third, fourth, fifth, sixth and so on so forth यह इस तरह जितने भी words हैं यह सारे क्या हैं जी आपके पास ordinal number है cardinal क्या है जी one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten and so forth on so forth यह वाले number क्या है जी यह आपके number है cardinal फरक बस देखें यह है अब एक होते है multiplicative multiplicative क्या मतलब क्या होता है single, double, thrice यह वाले number क्या है यह है multiplicative ठीक है जी तो यह सारे क्या है definite numeral adjective अब हम आगे चलते है indefinite numeral adjective indefinite numeral adjective जो होते हैं which do not denote an exact number वो जो है exact number के तरफ जो है इशारा नहीं करते हैं exact number के बारे में नहीं बताते हैं चले जी अब हम आगे चलते हैं इसकी तीसरी काइन पढ़ते हैं इसकी तीसरी काइन का है distributive numeral adjective distributive numeral adjective होते क्या हैं बड़ी काम की चीज़ है distributive numeral adjective तो यह मैं आपका concept इदर clear करूँग एक नंबर की तरफ इशारा करें अब जी देखिए बात सुनी है यहां पर जो इच है ना इच आपका प्रोनाउन भी यूज़ हो सकता है इच आपका अजिक्टिव भी यूज़ हो सकता है यह आपने ख्याल करना है तो अब देखें इच बड़ी हर लड़के को उसकी बारी मिलेगी तो इच के बाद क्या आ रहा है वो आए ठीके तो यह क्या है डिस्टिब्यूटिव निम्राल अजेक्टिव अच्छा अब अगर मैं लिखता हूँ इच कैन डू इट इच कैन डू इट यह कोई भी कर सकता है इसको मैं तो रख लेर करके लिखता हूँ ताके आपको असानी हो इच कैन डू इट अब यहाँ पर इच क्या है इच के बाद नाउन है नहीं है तो मॉडल वर्ब है ठीक है तो यहाँ पर इच क्या है यहाँ पर इच है डिस्टिब्यूटिव प्रोनाउन क्या है जी डिस्टिब्यूटिव प्रोनाउन अगर इच के बाद आ रहा है क्या जी नाउन तो यह है डिस्टिब्यूटिव अजेक्टिव ठीक है जी सिंपल सी बात है adjective क्या होता है which adds in the meaning of noun तो अगर noun इस्तमाल हो रहा है साथ तो वो adjective है और अगर noun इस्तमाल नहीं हो रहा तो वो pronoun है each who I must take is from तो यहाँ पर each क्या है वो है adjective यह बात जहन में रखेगा टेस्टों के दर सवाल पूछा जाता है अकसर स्टुडेंट ने एक ही रेटा मारा होता है और फिर आगे जाके वो confused हो जाता है तो यह वाला point मेरा लाजमी तो पर लेक के ले ले आपको बहुत काम आएगा आगे चलते हैं जी next example की तरफ either either pen will do it यह तो वो कोई भी कर लेगा यह जो आपने लिखा है ना पहन से यह तो कोई भी लिख लेगा आपने कोई अनोखा काम थोड़ी की है तो either के साथ जो pen आ रहा है तो यहाँ पे जो either है वो है adjective distributive adjective और अगर मैं बोलता हूँ either will go there either will go there वहाँ पे तो और कोई चला जाएगा आपने जाके कौन सा 30 मारखानी कर लिए either will go there तो यहाँ पे either के बाद देखें noun नहीं आ रहा है either के बाद helping वोब आ रहा है तो यहाँ पे either क्या है यहाँ पे either a distributive pronoun क्या है जी distributive pronoun और अगर इसके साथ either pen will write it तो यह तो कोई भी pen लिख लेगा तो वहाँ पे either क्या है फिर अगर either के साथ noun use हो रहा है तो यह होगा distributive जी numeral adjective इसी तरह नाइधर नाइधर is the negative अब आईवे के टेस्ट के अंदर कुछ इस तरह के सवाल आते हैं लास्ट टाइम भी जो इनका टेस्ट हुआ था उसके अंदर देखा था जी adverb के अंदर से adverb of frequency के अंदर से इन्होंने synonym इंटनम दिये वेते तो मैं आपको पता रहा हूँ कि either क्या है positive अगर टेस्ट में आजाए what is the negative of a either या internum of a either तो वो क्या होगा neither ठीक है neither negative, either positive ठीक है यह वाली point आप clear कर ले अचा उसके अगर neither house is mine यहाँ पर कोई भी घर मेरा नहीं है ठीक है तो neither के बात क्या रहा है तो यहाँ पर क्या है जी है यहाँ पर है जी یہ adjective और अगर आजा है neither is mine मेरा कोई भी नहीं है तो यहाँ पर नीधर क्या होगा फिर होगा pronoun अगर यह simple सी बाते बार पार रिपीट कर रहा हूँ hopefully आपके दिमाग में ये बात आ गई होगी अब जी काफी student ये हो रहे होंगे neither I neither Ali neither Ali or Aslam or Aslam will go there ठीक है तो अब यहाँ पर neither क्या है ठीक है ये वाली बात आपको clear कर रहा हूँ कि neither और either कि मैं सारे concept बता रहा हूँ यहाँ पर ये conjunctions हैं क्योंकि pair के अंदर use हो रहे है किसके अंदर use हो रहे है पेर के अंदर जब भी either के साथ और pair के अंदर आ जाएगा तो ये conjunctions बन जाएगा मगर अगर single आएगा तो आपने देखना इसके साथ noun है तो ये adjective है अगर इसके साथ noun नहीं है तो ये pronoun है बात होगा है clear either और neither दोनों के लिए अब हम चलते हैं demonstrative adjective के तरफ demonstrative adjective भी simple सी चीज़े है point out जो हमने definition में पढ़ा था point out which person or thing is mean point out करते हैं कि आप किस शक्स के बारे में बात कर रहे हैं किस तरह जी नहीं साल के दर में बोनाओ this pen is mine ये जो pen है ये मेरा है ठीक है that chair is not mine वो जो chair है ना वो मेरी नहीं है अब example में देख लें this pen is heavier than it ये जो pen है वो इससे भारी है अब यहाँ पर ये जो this है ना this के बाद लेके noun आरहा है बिल्कुल आरहा है तो यहाँ पर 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 यहा आप खुद देखेंगा गिरामर आपके लिए गेम बनके रह जाएगी ना कि चीजों को सेट करना है, जिसे पजल गेम होती है ना तो बिल्कुल पजल गेम की तना गिरामर चलती है अगर आपको रूल्स का पता है तो आप चीजों को इधर उधर करते रहते हैं आपको समझ आती रहती है और अगर इन रूल्स का नहीं पता तो फिर तो गिरामर आपके लिए एक बहुत बड़ा डाइनासार है जो आपको खा जाएगा समझ नहीं लगेगी तो डरना बिलकुल नहीं है चीजों को समझें वन बाए वन करके आपका कॉंसेट ट्रिस्टल क्ल यह दिस के साथ अगर नाउन आ रहा है तो और अजेक्टिव है दिस के साथ नाउन नहीं आ रहा तो वो क्या है प्रोनाउन सिंपल I hate such things I hate such things देस ए देट इज दोज ए और सच ए यह प्माच वर्ड्स हैं जो डेमोंस्रेटिव अजेक्टिव के तोर पे इस्तमाल होते हैं this है करीब के लिए that है दूर के लिए singular इसी तना ही these है करीब के लिए plural those है दूर के लिए plural तो ये चार वर्ड्स और एक सच ये चार पाँचो वर्ड्स क्या है demonstrative adjective और जब इनके बाद नाउन नहीं आ रहा तो ये पाँचो वर्ड्स ही आपके demonstrative pronoun है चलिए जी अब आगे चलते हैं integrative adjective की तरफ integrative adjective होता क्या है simple सी जी तीन वर्ड्स याद करने ज्यादा टेंशनली बात नहीं है ठीक है तीन वर्ड्स याद करने what which who's what which or whose ठीक है जी जब आपको ये तीनों वर्ड्स याद हो गए और आपने ये दिखना है कि इन तीनों वर्ड्स के साथ क्या हो noun यूज हो रहा हो और वो किस काम आ रहे हो जी question पूछने के काम आ रहे हो तो फिर ये तीनों वर्ड्स what which और whose क्या है integrative adjective कैसे जी whose ink is this ये जो ink है वो किस की है तो whose के साथ ink noun आ रहा है तो whose क्या है आपके पास integrative adjective नीचे जी which way shall I go मुझे कौन से रस्ते से जाना चाहिए तो अब यहाँ पे हम अक्सर बोलते हैं in which class do you read आप कौन सी class में पढ़ते हैं तो which class which के बाद noun आ रहा है तो वो हो गया integrative adjective what manner of man is he ये किस किसम का शक्स है तो what के साथ noun आ रहा है manner क्या है आपके पास uncountable noun abstract noun तो इस तो वोट के साथ अगर noun आ रहा है तो वोट यहाँ पर क्या है integrative adjective अगर मैं बोलता हूं what is this what is this तो यहाँ पर वोट क्या है यहाँ पर pronoun नहीं है वोट ठीक है जी यह वाट डव्ली एच फैमली का member है ठीक है integrative के अंदर आपने ऐसे नहीं है इसको pronoun करके बैठ आ हूँ अगर नहीं देखा तो आप लाज़मी तो पर उसको दुबारा रिव्यू कीजी आपको समझाए जाएगा integrative sentence होता क्या है ठीक है जी तो अब what is this यहाँ पर what integrative adjective नहीं है क्योंके इसके बाद noun नहीं आ रहा तो यह तीन words आपने याद करने हैं सिर्फ अब जी सिर्फ यह ज emphasize जब दो words on or very किस के साथ use होंगे noun के साथ simple सी बात हैं किस के साथ इस्तमाल होंगे noun के साथ अब यहाँ पर आज आज आपको एक ऐसा point पता चलेगा जो मुझे उमीद है आपके लिए बहुत फायदे मन साबित होगा ठीक है जी तो सबसे पहले क्या है emphasizing adjective on or very तो on or very दोनों ह ही क्या है जब इनके साथ noun यूज होगा तो यह होगे emphasizing adjective किस तरह example देखते है that is the very thing we want that is the very thing we want अब यहाँ पर यह जो very है न यह क्या है emphasizing adjective और यहाँ पर यह जो thing है यह noun है यह वही तो चीज़े जो मुझे चाहिए थी यह वही तो चीज़े जो मुझे चाहिए थी तो very बिल this is a very good book अक्सर मैं बच्चों को पढ़ाता कुछ हूँ हो समझ कुछ बैठते हैं तो अब यह जाना यह example लगती है यहाँ पर very क्या है adjective नहीं है ठीक है जी adjective नहीं है ठीक है good good क्या है यहाँ पर adjective है तो दो adjective आप किस तरह इस्तमाल कर रहे हैं वो एक अलग situation होती है जब इस् जी I side with my own eyes भाई मैंने अपनी आखों से देखा है उसको यह काम करते है I side with my own eyes जब आपने उसको अपनी खुदगी आखों से देखा है तो वो क्या होगा own के बाद noun है तो यह क्या है emphasizing adjective last one जी exclamatory adjective last one exclamatory adjective क्या होता है exclamatory adjective simple सा है the word what is sometimes used आपके मिसाल के दोर पर कोई कोई बो आपके अंदर तो what इसका मतलब वो नहीं होता क्या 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 होता है है हिरानगी वाला क्या बात है what an idea what a car what a house what a barrier town ठीक है what an airport ठीक है तो यहां पर what क्या है use हो रहा है यहां पर what जो है वो exclamatory adjective के तोर पर यूज हो रहा है क्योंकिए idea क्या है अब जी हम पढ़ते हैं what is the difference between adjective of quantity and adjective of number दोनों के अंदर क्या फरक है दोनों मैंने एक साथ लिख दी है क्योंकिए आप लोगों को यह वाला concept के लिए उनना बहुत लाजमी है ठीक है सिंपल सी बात है आपको एक trick बता देता हूँ दीक है adjective of quantity के साथ आप uncountable noun यूज करते है countable और uncountable हमने पिछले अपनी वीडियो के अंदर बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा है ठीक है जी तो उसको मैं बार बार repeat अप नहीं करूंगा I ate some rice I ate some rice मैंने कुछ चावल खाए तो rice यहाँ पे क्या है countable uncountable uncountable तो यहाँ पे some क्या है adjective of quantity ठीक है आगे आ जाएं जी some boys are clever some boys are clever यहाँ पे some adjective है boys क्या है आपके पास countable noun तो यहाँ पे some क्या है adjective of number बात आ ही समन में यहाँ पे क्या है adjective of number नीचे आज़े number second पे he has lost all his wealth he has lost all his wealth उसने अपनी सारी दौलत गवा दी all men अब यहाँ पे देखें all के बाद wealth आ रहा है तो wealth क्या है uncountable noun तो uncountable noun है तो यह हो गया adjective of quantity आ जा है all men must die men जो है वो countable है plural form है तो all यहाँ पे क्या है adjective of number सिंपल सी बात है आपने बस यह जो words है ना इन words के उपर नी जाना यह words कभी adjective of quantity यूज़ हो रहे है यह words कभी adjective of number य notice करना है कि इनके बाद जो noun से either it is countable और uncountable if the nouns are uncountable then these words are always used as adjective of quantity और if the nouns are countable then these adjectives are always used as adjective of number चले दी अगली example पर चलते है you have no sense आपको अगल मौती नहीं है आपको कोई sense नहीं है तो sense क्या है uncountable noun मैं किसी को भी नहीं कह रहा है यह just example है ठीके जी sense क्या है आपके पास uncountable noun तो no यहां पर क्या है no है adjective of quantity आपने तो no कभी सोचा ही नहीं होगा कि यह adjective भी हो सकता है ठीके आपके लिए एक सवाल है not क्या होता है ठीके यह मुझे बताईएगा आप लोगोंने मुझे personal में message करके बताना है या ग्रूप में कर देगा कि sir जी यह not क्या होता है ठीके not क्या है parts of speech में जरा no से बात चली है तो हमने not तक पहुचा दी ठीक है no से बात चली है तो not तक पहुचा दें ताके not गुसा ना कर जाए और आपके लिए भी एक concept clear हो जाए ठीक है जी यह जो लोग बहस करते हैं बहस वो लोग करते हैं जिनको कुछ आता नहीं है तो अब यहां पर यह देखें not आपने काफी लोगों के मुझसे सुना होगा और नो भी सुना होगा आज आपको पता चला है कि नो क्या है जिनको पता था पहले से बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छी बात है इसमें कोई शक नहीं है ठीक है वो मेहनत करने वाले स्टूडेंट से there are no pictures in this book तो no के पात pictures क्या है countable noun तो यहां पर adjective of number है पहले तो कोई इसको adjective मानेगा नहीं अगर कोई ना माने तो आप इसको क्या कहते हैं आप dictionary में से check कर सकते हैं Oxford dictionary में से check कर सकते हैं उसके बाद है जी he did not eat any rice he did not eat any rice वो जी उसने कुछ भी चावल नहीं खाय तो any के बा countable noun तो यह क्या होगा adjective of quantity अच्छा जी यहां पर अगर इसको हमने positive करना हो तो इसका positive क्या होगा he did not eat any rice इसका positive क्या होगा कोई बताएगा शाबश जी शाबश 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 इसका positive क्या होना चाहिए इसका positive होगा मैं बोलूँगा नहीं मैं लिखूंगा यह होगा he add some rice ठीके जी यह इस तरह test के अंदर काफी दफा सवाल आ जाते हैं को some आप positive sense में यूज़ करते हैं और intuitive और negative के अंदर आप any यूज़ करते हैं बात आगे चले जी are there any mango trees in this garden are there any mango trees in this garden अब इसका positive बना के आपने मुझे भेजना है ठीके इसका positive बना के आपने मुझे बता रहे हैं कि इसका positive क्या होगा ताकि इंटरेक्शन रहे और मुझे पता चले कि कितने students जो है actively participate कर रहे हैं ठीके जी तो आप यहाँ पर देखें जी any के बाद mango trees mango trees countable एक compound noun है क्योंके बीस में क्या रहे है डैश आ रहे है तो compound noun हाइफ़न आ रहे है ठीके जी तो यह क्या है आपका compound noun और noun कौन सा है countable तो any यह आपके क्या है adjective of number अच्छा नीचे चलें I have enough sugar I have enough sugar enough क्या है आपके पास adjective of quantity और sugar sugar क्या है आपके पास noun sugar क्या है आपके पास noun ठीक कौन सा countable और uncountable uncountable तो enough क्या है यह adjective of quantity आगे आजए there are not enough spoon हमारे पास पूरे चम्चे नहीं है तो अब चम्चे चम्चों की तो बड़ी ही क्या कहते हैं आज क्या बोलते हैं demand जो जितना बड़ा चम्चा उतनी बड़ी उन self respect करवानी है तो अपने अंदर ability पैदा करें आपकी ability के उपर लोग आपकी इज़त करेंगे तो फिर आपको अंदर से inner जो है आपको खुशी मिलेगी तो अब हम आ जाते हैं adjective of number की तरफ तो enough के बाद spoon का accountable ना हो तो यहां पर enough क्या है यहां पर enough होगा adjective of number तो जी hopefully आपका जो concept है वो clear हो जाना चाहिए मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश किये अगर पर भी आपको कोई अभी भी सवाल है कोई चीज समझ नहीं आरी तो आप मुझसे पूछ सकते हैं आप मुझसे पूछ सकते हैं कोई issue नहीं है you can ask me I will answer you अपना ख्याल रखिएगा खुदा आफ कि अ झाल रखिए कि अ झाल मुझसे ये खुईquis समझाल बाल मुझसे घर फे उप चैंड र संब甲मड सब श मुझसे लोकीज सांम कोई चीजा हैं भी सवाल आरी मुझसे पूर्सवає